नमस्कार दोस्तों इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जिरोधा क्वाइन के प्लेटफॉर्म के द्वारा आप किस तरीके से किसी म्यूचल फंड में SIP कर सकते हैं यहां पर मैं आपको एक ELSS फंड में SIP करके पूरा विस्तार से दिखाऊंगा तो दोस्तों जब भी आप क्वाइन के प्लेटफॉर्म से SIP करने के लिए जाते हैं या म्यूचल फंड बाई करने के लिए जाते हैं तो आपके पास में ZEROधा का एक DEMAT और ट्रेडे एकाउंट भी होना चाहिए तभी आप इस प्लेटफॉर्म को यानि की ZEROधा कोईन के प्लेटफॉर्म को यूज़ कर पाएंगे तो अगर आपका एकाउंट ZEROधा के अंदर है तो बहुत अच्छी बात है और नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है तो आप वहाँ से जाकर के भी अपना ZEROधा के साथ में DEMAT और ट्रेडे एकाउंट बहुत ही आसानी से ओपन कर सकते हैं तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहरे चैनल पर अगर आप पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजीगा वीडियो पसंदा तो लाइक करिएगा और पूर दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा तो चलिए ओपन कर लेते हैं हम अपना कोईन का ये मोबाईल एप तो दोस्तों हमने अपने कोईन के प्लेटफॉर में लॉगिन कर लिया है लॉगिन करने के बाद में कुछ इस तरीकी का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा अब नीचे की ओर में आपको एक डिसकवर को आप्शन मिलना है यहां पर यह सर्च वाला बटन बना हुआ है इसके उपर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद मैं जो यहां पर दिखा रहा है सर्च 3000 प्लस mutual funds यहां पर जिस भी mutual fund में आप निवेश करना चाहा रहे हो उसको यहां पर सर्च कर लिजेगा तो मेरे केस में यहां पर मैंने सर्च किया है केंडर रिबो को टेक्सेवर fund तो जैसे ही आप इसको डालते हैं तो नीचे आपके पास में कुछ इस तरीके के विकल्प आ जाते हैं तो यहां पर हम चुनने वाले growth वाले option को इस वाले option को हम यहां पर नहीं choose करेंगे तो जो भी यहां पर हम mutual fund में SIP करेंगे या buy करेंगे वो सारे हमारे यहां पर direct mutual fund है तो यहां पर इसके उपर हम कर देते हैं simply click click करने के बाद में एक नए पेच पे आ गये हैं और यहां पर हमसे पूछ रहा है कि आप buy करना चाहते हैं या फिर SIP करना चाहते हैं तो हम यहां पर choose करेंगे SIP को क्योंकि हम इस mutual fund में SIP करने वाले हैं यहां पर आप उपर की ओर देखेंगे तो यहां पर आपको NAV मिल जाएगी बगल में आपको minimum investment मिल जाएगा कितना आप one time minimum investment कर सकते हैं तो इस case में इस mutual fund की case में 500 रुपया का है exit load यहां पर 0% का है लेकिन क्योंकि यह tax saver fund है तो यहां पर इसका जो locking period होता है हर किष्ट का 3 सालों का होता है यानि कि जिस भी दिन से आप buy करेंगे उस दिन से लेकर के 3 सालों तक यह आपका जो amount रहेगा वो lock रहेगा उसके बाद ही आप इस पैसे को निकाल सकते हैं साथ में यहां पर आपको expense ratio मिल जा रहा है 0.6% है तो नीचे की वर हम और देखते हैं अगर आपको देखनी है तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर जैसे AUM इसका बता रहा है 4,176 करोड का locking period देखी यहां पर लिखा हुआ है risk involved में very high दिखा रहा है fund manager का नाम Mr. Vishal Misra है नीचे आपको मिल जाएगा sector wise allocation जैसे financial में इनका 30.7% है consumer में इनका 14.15 है information में 11 है इस तरीके से आप यहां पर देख सकते हैं नीचे की और जब आप आएंगे तो यहां पर आपको इनकी fund holdings मिल जाएंगी तो यहां पर सबसे ज़्यादा ICICI bank फिर Infosys, HDFC, Reliance इस तरीके से आप यहां पर इसको देख सकते हैं अब क्योंकि हमें करनी है SIP तो हम इस बटन पर कर देंगे click चलिए यहां पर हम कर देते हैं click करने के बाद में आपको यहां पर एक AMC SIP का option मिल जा रहा है जब आप AMC SIP के option को choose करते हैं तब आप यहां पर यानि की जरुदा coincare platform पर अपनी existing SIP में किसी भी तरीके का modification यानि की इसको घटा या बढ़ा नहीं सकते हैं जो SIP आपकी amount एक बार create हो जाएगा जाने का कटने का तो वो उतना ही कटता रहेगा आप उसमें increase या decrease नहीं कर पाएंगे ठीक है यह आपको अपने दिमाग में बाठ clear कर लेनी चाहिए तो यहां पर initial amount बता रहे हैं कि 500 रुपया हमें देना है भी मैंने आपको पीछे बताया था कि one time आप buy करेंगे तब भी आपको 500 रुपया डालना पड़ेगा 500 रुपया से कम नहीं डाल सकते हैं 500 रुपया से अधिक जितना भी आप डालना चाहिए वो डाल सकते हैं तो यहां पर हम इसको कर लेते हैं 1000 और इसके बाद में नीचे जब आएंगे तो यहां देखिए यह पूछ रहा है फ्रिक्वेंसी तो फ्रिक्वेंसी आप कैसे आप इसको मलब डालना चाहते हैं वीकली आप डालना चाहते हैं यहां पर जैसे कि हम जब क्लिक करेंगे तो हमारे पास यह आप्शन आ रहा है कि आप इस S.I.P. को कैसे वीकली करना चाहते हैं 15 डेस में करना चाहते हैं उसको step up करना चाहते हैं यानि कि एक certain percentage के हिसाब से आप हर साल उसको बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इसको choose करना है otherwise इसको आप uncheck कर सकते हैं ठीक है तो इसको थोड़ा सा और detail में बता देता हूं automatic step up तो जैसे कि माल लिजे आपका 1000 रोपे कट रहा है आपने जो ये increment percentage आपने अगर 10% choose कर लिया तो क्या होगा जिस तारीक को आप SIP कर रहे हैं तो next year इसी तारीक से आपकी जो SIP के जो amount है वो 10% से बढ़ जाएगी यानि कि जो पैसा आपका 1000 रोपे जा रहा होगा अब वो 1100 रोपे कटने लगेगा तो यहाँ पर हम इसको नहीं choose करते हैं नीचे की औ आएंगे तो यहाँ पर कोई और डिटेल हमसे नहीं मांग रहा है सीधे कर रहा है create SIP तो जो भी लोग इसको देख रहे हैं इस वीडियो को तो यहाँ पर कोई किसी तरीके का मजाक मत करिएगा कि चेक करने के लिए आप करने लगें क्योंकि आज की तारीक में जब order create हो जा तो समझ लीजेगा उसके बाद ही आप अगला step अपना उठाईएगा अगर आपको SIP करनी हो तो तो यहाँ पर हम कर देंगे simply create SIP और यहाँ पर कर रहा है कि you are creating a weekly SIP for 1000 in canera reboco equity tax saver तो यहाँ से हम simply कर देंगे create तो जो SIP है हमारी यह created हो गई है ठीक अब इसको हम कैसे देख और यहाँ पर चले आते हैं हम home पर इस पर हम करते हैं click क्लिक करने के बाद में जो investment वाला option है यहाँ पर हम करते हैं click जैसे ही आप investment वाले option पर करेंगे आपको एक उपर option मिल जाएगा SIP का तो आपको यहाँ कर लेना है click तो यहाँ पर जब हम नीचे की और आएंगे तो next installment यहाँ date हमारा दिखा रहा है 13 November को और यह SIP हमारे weekly हुई है amount हमारा 1000 का दिखा रहा है तो दोस्तों यह बहुत ही simple है बहुत ही easy है SIP को create करना जिरोधा coin के mobile app के द्वारा तो एक चीच मैं यहाँ पर आपको और clear कर दूँ और बहुत ध्यान रखने वाली बात है कि जब भ यह आपका DMAT format में रहता है इसी कारण से कई या कल यह अधिकतर जो भी mutual fund houses रहेंगे तो जब आप उनकी website पर जाएंगे तो यह आपकी जो जिरोधा coin में SIP चल लगी होगी वो वहाँ पर show नहीं करती है मैंने कई चेक किये तो नहीं show करती एक था SDFC की जो मेरे SIP है वो SDFC mutual fund की website पर show करती है लेकिन वो सिर्फ आप वहाँ पर देख सकते हैं वहाँ से कोई भी transaction redeem या किसी भी तरीके कोई transaction आप नहीं कर सकते हैं ऐसा कोई विगलक वहाँ पर हमें provide नहीं रहता है तो बस यह एक छोटा सा वीडियो था अगर आप भी SIP करना चाहते हैं जुरुधा coin के दोरा अगर आप mutual fund में निवेश करना चाहते हैं कि आपको 0-10 के साथ में अपना DMAT और trading account open करवाना पड़ेगा तो इसके लिए link description box में मैंने दे रखा है आप जाए फटा पट अपना account open करवाईए और अपनी निवेश की journey को start करें तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही व अश्कार